जय हिंद, नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube channel stand BPSC में। दोस्तों आज हम लोग आर्थिक सर्वेक्षण 2023 से 24 का करेंगे। इसमें पूरा कम्प्लीटली हम लोग जितने इससे संबंधित प्रश्न बनेंगे वो भी करेंगे और पूरा डिटेल में हैंड राइटिंग वाला नोट्स है, पूरा हम लोग करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों देखिए, बारी बारी से बताते हैं। 2024 से 25 में वास्तविक जीडीपी वृद्धि दर 6.5 से 7% तक रहने का अनुमान है। यानी प्रश्न पूछेगा 2024 से 25 में वास्तविक जीडीपी का वृद्धि दर कितना रहने का अनुमान है, तो साढ़े छः से सात परसेंट अनुमानित किया गया है, ठीक ना। उसके बाद देखिए 2023 से 24 में वृद्धि दर 8.2% रही, यानी 2023 से 24 में वृद्धि दर जीडीपी का कितना रहा, तो 8.2% रहा। वही 2024 में देख लीजिए कितना है, यही साढ़े छः से सात प्रतिशत रहने का अनुमान है। तो यहाँ से एक प्रश्न क्लियर हो गया। स्थिर मूल्य पर वर्ष 2024 में सकल मूल्य वर्धन, जिसे जीवीए इंग्लिश में बोलते हैं, ठीक है ना, कि वृद्धि दर कितना रहा, तो ये 7.2% रहने का अनुमान है। नीचे दिखा देते हैं, ठीक है, नीचे देख लीजिए यहाँ पर दिया हुआ है। उसके बाद आगे देखते हैं चालू खाता, ठीक, चालू खाते की बात करें तो देखिए 2024 में चालू खाता का घाटा कितना हुआ, 0.7%, ठीक, चालू खाता खाता और वही 2023 में 2% का घा, घाटा हुआ है, ठीक ना। तो 2024 में 0.7%, चूँकि इसमें अप्रत्यक्ष कर में देखें तो 45% और प्रत्यक्ष कर में देखें तो 55% है, तो दोनों दोनों का कुल संग्रह, ठीक है, इसका दोनों का कुल संग्रह करेंगे तो 100% हो जाएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए 2023 से 24 यानी 2024 में 5.6% राजकोषीय घाटा रहा, ठीक है ना। आपसे प्रश्न पूछ देगा कि 2024 में राजकोषीय घाटा कितना रहा, तो 5.6%, ठीक, 5.6%। वही पूछेगा 2023, इससे पहले 2023 में कितना राजकोषीय घाटा रहा, तो 6.4%। ये दोस्तों ये प्रश्न पूछा हुआ था, ये प्रश्न पूछा हुआ था 69 BPSC में भी, तो ये इम्पोर्टेंट है, ठीक। आगे देखते हैं, आगे देखिए, आगे है आपका वित्त वर्ष, वित्त वर्ष 2024 में वास्तविक जीडीपी वर्ष 2020 की तुलना में 20% अधिक रही दोस्तों, ठीक ना, 20% अधिक रहा।
तो वित्त वर्ष 2024 में वास्तविक जीडीपी का 2020 की तुलना में 20 प्रतिशत अधिक है। क्लियर हो गया। महिला श्रम बाल की भागीदारी में वृद्धि देखने को मिली है। महिला श्रम बाल की भागीदारी में वृद्धि देखने को मिली है। तो देखिए 2017 से 18 में 23.3 प्रतिशत था। ठीक है, 2017 से 18 में 23.3 प्रतिशत था और वही 2022 से 23 में 37 प्रतिशत। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, 2022 से 23 में 37 प्रतिशत। ठीक है, ये क्लियर कर लीजिएगा। आगे देखते हैं। आगे है दोस्तों, वर्तमान मूल्य पर जीवीए में कृषि, उद्योग और सेवा क्षेत्र की भागीदारी क्रमशः कितना है? तो देखिए जीवीए में कृषि उद्योग का 17.7 प्रतिशत और सेवा क्षेत्र की भागीदारी 27.6 प्रतिशत है। तो दोनों को कलेक्ट कीजिएगा तो कितना हो जाएगा? ठीक है, ये दोनों किसके प्रति हैं? तो ये चौवन दशमलव सात प्रतिशत का ये दोनों, ठीक है ना, वर्तमान मूल्य पर जीवीए का है। ठीक है, तो जीवीए चौवन दशमलव सात प्रतिशत है, उसके उपलक्ष्य में कृषि उद्योग सत्रह दशमलव सात प्रतिशत और सेवा क्षेत्र में सत्ताईस दशमलव छः प्रतिशत है। ठीक, क्लियर हुआ। वित्त वर्ष 2024 में 4.5 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। ठीक है, तो वर्तमान मूल्य पर जीवीए में, ठीक है, वित्त वर्ष 2024 में 4.5 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। आगे है पूंजीगत व्यय वर्ष 2024 में 9.5 लाख करोड़ रुपया रहा। पूंजीगत व्यय वर्ष 2024 में 9.5 करोड़ रुपया रहा, जो 2023 से 28.2 प्रतिशत रहा। ठीक, कितना रहा? अट्ठाईस दशमलव, ठीक, इतना रहा। उसके बाद देखिए 2023 में यह अट्ठाईस पॉइंट टू प्रतिशत है। ठीक है, तो यहाँ से एक प्रश्न बन सकता है कि पूंजीगत व्यय वर्ष 2024 में 9.5 लाख करोड़ रुपया रहा, जो 2023 से कितना अधिक है? तो अट्ठाईस दशमलव दो प्रतिशत। कितना? 2023 से कितना अधिक है? तो अट्ठाईस दशमलव दो प्रतिशत अधिक है। क्लियर हो गया। उसके बाद सब्सिडी पर व्यय में वर्ष दर, वर्ष दर बार बाईस दशमलव एक प्रतिशत की कमी आई है। ठीक है, तो सब्सिडी पर व्यय दर में कितना कमी आया है? तो बाईस दशमलव एक प्रतिशत की कमी आई है। ठीक, भारत में देख लीजिए यहाँ पर डायग्राम में 120 शीर्ष स्थान पे है। ठीक है, और वही मैक्सिको देख लीजिए सबसे ऊपर है। ठीक है, आगे देखते हैं। आगे है आपका S and P global rating ने भारत की सॉवरेन क्रेडिट रेटिंग को स्थिर से सकारात्मक कर दिया है। ठीक है, मतलब पॉजिटिव कर दिया है। ठीक, सॉवरेन क्रेडिट रेटिंग के अनुसार भारत को क्या कर दिया गया? सकारात्मक कर दिया गया है। खुदरा मुद्रास्फीति वित्त वर्ष 2024 में घटकर 5.4 प्रतिशत रह गई, जो 2023 में कितनी थी? 6.7 प्रतिशत थी। ठीक, इंपॉर्टेंट है। ठीक, क्लियर हुआ? ठीक है, तो खुदरा मुद्रास्फीति वित्त वर्ष 2024 में घटकर 5.4% रह गई, जो 2023 में कितनी थी? 6.7% थी। ठीक, उसके बाद है सकल और निष्पादित संपत्ति, जिसे इंग्लिश में जीएनपीए बोलते हैं, 12 वर्षों के न्यूनतम स्तर पर घटकर मार्च 2024 में 2.8% हो गई। कितनी हो गई? तो मार्च 2024 में 2.8% हो गई है। ठीक, आगे देखते हैं। आगे है आपका वर्ष 2023-24 में निवेश का दर एफपीआई कितना डॉलर है? तो 44.1 बिलियन डॉलर हो गया है। ठीक, उसके बाद देखिए यही 2023 में 42 बिलियन था। ठीक है, और एफडीआई का 26.5 बिलियन डॉलर हो गया है निवेश दर। ठीक है, निवेश का दर ये इतना हो गया है। ठीक है ना। उसके बाद गरीबी का वर्तमान स्थिति देख लेते हैं। तो गरीबी का वर्तमान स्थिति क्या है? देखिए 2015-16 में 24.85% था और यहीं से देखिए घटकर 2019-21 में 14.96% हो गया है। ठीक, और वर्तमान स्थिति 2022-23 में देखें तो 11.28% हो गया है। ठीक ना, यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको हम पढ़कर बता देते हैं आपको। कीमतें और मुद्रास्फीति, भारत का मुद्रास्फीति परिदृश्य, वैश्विक उपभोक्ता वस्तुओं की कीमतों में गिरावट आने की उम्मीद, भारतीय मुद्रास्फीति के लिए बेहतर क्या होना चाहिए? तो देखते हैं। वित्त वर्ष 2025 में मुद्रास्फीति घटकर कितना रहने का अनुमान है? तो ये 4.5% रहने का अनुमान है। और वही वित्त वर्ष 2026 में कितना रहने का अनुमान है? तो 4.1% रहने का अनुसार। ये फैक्ट किसने बताया? भारतीय रिजर्व बैंक के अनुसार। ठीक है, भारतीय रिजर्व बैंक के अनुसार 2025 में मुद्रास्फीति घटकर 4.5% हो जाएगा। वही भारतीय रिजर्व बैंक के अनुसार 2026 में ये 4.1% रहने का अनुमान है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ के अकॉर्डिंग अगर बात करें तो वही मुद्रास्फीति चार दशमलव पाँच, चार दशमलव छः प्रतिशत और 2024 में कितना रहेगा? 4.6% और 2025 में 4.2% रह जाएगा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ के द्वारा। ठीक, अब आगे देखते हैं। भारत का माइक्रो फाइनेंस चीन के बाद विश्व में दूसरा स्थान रखता है। भारत का माइक्रो फाइनेंस चीन के बाद विश्व में कौन सा नंबर रखता है स्थान? तो ये दूसरे नंबर पर अपना स्थान रखता है। वही भारतीय शेयर बाजार आर्थिक सर्वे अनुसार विश्व का पांचवा सबसे बड़ा शेयर बाजार है। ठीक है, भारतीय शेयर बाजार आर्थिक सर्वे के अनुसार विश्व का पांचवा सबसे बड़ा शेयर बाजार है। ठीक है, और सभी के लिए बीमा के लक्ष्य को वर्ष 2047 तक प्राप्त करना है। कितने वर्ष तक? तो दो हज़ार तक सभी के लिए बीमा का लक्ष्य का जो वर्ष दिया गया है, ठीक है, 2047 तक इसे प्राप्त कर लेना है। अब इम्पोर्टेंट फैक्ट यहाँ, यहाँ पर दिया गया है, इसको थोड़ा सा बड़ा कर कर दिखा देते हैं। इसमें क्या है, अमृत काल के लिए विकास रणनीति छह प्रमुख क्षेत्रों पर आधारित होगी। निजी निवेश के बढ़ावा देने पर मुख्य फोकस होगा। उसके बाद भारत के मिटेल, मिटेल स्टैंड की वृद्धि और विस्तार पर होगा। कृषि भावी विकास के इंजन के तौर पे होगा। उसके बाद भारत में हरित परिवर्तन के वित्त पोषण को सुरक्षित करना, ठीक, राज्य क्षमता निर्माण पर फोकस, शिक्षा रोजगार के अंतर को, ठीक है, बांटना, इस पर होगा। आगे देखते हैं समग्र बीमा पहुंच। देखिए तो ये समग्र बीमा पहुंच की अगर हम बात करें तो 2022 में कितना, 4.2%, ठीक, और 2023 में 4%, तो कितना घाटा हुआ है, 2% का घाटा हो गया, ठीक है। समग्र बीमा पहुंच और ये समग्र बीमा घनत्व 2022 में इक्यानवे डॉलर और 2023 में बानवे डॉलर, ठीक है। तो क्या हो रहा है यहाँ पर, यहाँ पर 1% का वृद्धि। ऊपर देख लेते हैं और क्या है हमारा इम्पोर्टेंट फैक्ट। भारत का समग्र वैश्विक पेंशन सूचकांक मूल्य 2023 में 45.9% हो गया है, ठीक है। भारत का समग्र वैश्विक पेंशन सूचकांक मूल्य 2023 में 45.9% हो गया है, ठीक। अगर वही कृषि ऋण में बात करें तो 2021 में 13.3 लाख करोड़ था, ठीक। 2024 में कितना हो गया, 20.7 लाख करोड़, ठीक है। कृषि का ये ऋण है दोस्तों, ठीक। जो देख लीजिए 2024 में 1.5 गुना के वृद्धि हुआ है ऋण के, ऋण में। आगे देखते हैं, आगे है कृषि क्षेत्र में जीएनपीए मार्च 2024 तक 6.5% था। कृषि क्षेत्र में जीएनपीए मार्च 2024 तक 6.5% था। Project Nexus, project Nexus first payment system संबंधित के अंतराल पर ये पहल किया गया है, ठीक है। माफ़ कीजिएगा, फ़ोन आ गया था किसी का, ठीक है। तो ये project Nexus first payment system से संबंधित है। तो देखिए इसमें कौन-कौन से देश हैं, मलेशिया है, थाईलैंड है, फिलीपींस है, सिंगापुर है, भारत, ठीक है। तो प्रोजेक्ट नेक्सस में 5 देश हैं, ठीक है। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, सेवेंटी BPSC में ये बहुत मेन रोल रखेगा अपना, ठीक है। ठीक है, तो इसमें 5 देश रहेंगे, ठीक, मलेशिया, फिलीपींस, थाईलैंड, भारत और सिंगापुर। प्रोजेक्ट नेक्सस में कितने देश, 5 देश, ठीक, क्लियर हुआ। आगे देखते हैं वर्ष 2024 में कॉर्पोरेट, ठीक है, कॉर्पोरेट बॉन्ड 8.6 लाख करोड़ हो गया है। कितना हो गया, 8.6 लाख करोड़ हो गया है, ठीक है।
आगे देख लीजिए, अटल पेंशन क्या है। अटल पेंशन योजना के ग्राहकों की संख्या पेंशन ग्राहकों की संख्या का लगभग अस्सी प्रतिशत है। ठीक, अटल पेंशन योजना के ग्राहकों की संख्या पेंशन ग्राहकों की संख्या का लगभग अस्सी प्रतिशत है। भारत में मुद्रास्फीति दर का लक्ष्य दो से छः प्रतिशत हो गया है। ठीक है, भारत में मुद्रास्फीति का दर का लक्ष्य जो है दो से छः प्रतिशत का रखा गया है। वही निर्यात पर प्रतिबंध, ठीक है, कौन कौन से निर्यात पर प्रतिबंध लगाया गया है देख लीजिए। प्याज पर निर्यात पर प्रतिबंध है, आटा निर्यात पर प्रतिबंध है जैसे गेहूं, ठीक है, और गैर बासमती चावल हो गया, टूटे चावल हो गया, इस पर निर्यात पर प्रतिबंधित किया गया है। ठीक है, उसके बाद देख लेते हैं उसना चावल पर निर्यात शुल्क लगाया गया है। ठीक है, उसना चावल जैसे खेतों में हम लोग बोते हैं, धान होता है, बॉयल करते हैं, कुटवाते हैं, उसको बोलते हैं। ट्वेंटी नाइन प्रतिशत राज्य प्लस यूटी में, ठीक है, मुद्रास्फीति की दर छः प्रतिशत से कम है यूटी। ठीक है, तो मुद्रास्फीति की दर यूनियन टेररिस्ट राज्य बोलते हैं उसको, छः प्रतिशत से कम है वैसे राज्यों में। और आरबीआई के अनुसार हेडलाइन मुद्रास्फीति देख लीजिए 2025 में चार दशमलव पाँच प्रतिशत और 2026 में चार दशमलव एक प्रतिशत है। इम्पोर्टेंट फैक्ट है, इसको देख लेते हैं। वैश्विक उपभोक्ता वस्तुओं की कीमतों में गिरावट आने की उम्मीद भारतीय मुद्रास्फीति के लिए बेहतर होगा। ठीक है, वित्त वर्ष 2025 में मुद्रास्फीति घटकर चार दशमलव पाँच प्रतिशत, भारतीय रिजर्व बैंक, इसे तो हम लोगों ने देखा ही। ठीक है, इसके बाद देखते हैं, ये इम्पोर्टेंट फैक्ट है आपका, लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2023 विश्व बैंक द्वारा जारी किया गया। ठीक है, लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2023 विश्व बैंक द्वारा जारी किया गया। 2023 में अड़तीसवां स्थान किसका रहा? भार, भारत का रहा। ठीक है, 2023 में अड़तीसवें नंबर पर अपना भारत था। उसके बाद देखिए, सेवा क्षेत्र के निर्यात में चार दशमलव नौ प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई। वैश्विक वस्तु निर्यात में भारत की भागीदारी 2024 में कितना था? एक दशमलव आठ प्रतिशत। ठीक, तो सेवा क्षेत्र के निर्यात में चार दशमलव नौ प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है। सेवा क्षेत्र के निर्यात में चार दशमलव नौ प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई और वैश्विक वस्तु निर्यात में भारत की भागीदारी 2024 में एक दशमलव आठ प्रतिशत रही। ठीक, यही इसमें दिया हुआ है, ठीक है ना, पढ़ देते हैं इंपॉर्टेंट फैक्ट। तीस अप्रैल 2024 की स्थिति के अनुसार कुल बिरासी दशमलव छः गीगावाट स्थापित सौर ऊर्जा का क्षमता होगा। ठीक है, तीस अप्रैल से 2005 से 2019 के बीच एक दशमलव नौ सात अरब टन कार्बन डाइऑक्साइड के बराबर कार्बन शमन वृक्ष एवं अनाच्छादित क्षेत्र का सृजन किया जा चुका है। ठीक, अब देख लेते हैं इम्पोर्टेंट फैक्ट, यहाँ से ये हम लोग देखेंगे। इसके बाद है जीडीपी में वैश्विक व्यापार की भागीदारी 2005 के 32.3% से बढ़कर 2023 में 40.8% हो गई है। ठीक, वर्ष 2024 में भारत के निर्यात में 0.23 की वृद्धि हुई एवं आयात में 4.9% की गिरावट आई है। तो ठीक, तो 2024 में भारत के निर्यात में 0.23 की वृद्धि हुई है और आयात में 4.9% की गिरावट आई है। आगे देखते हैं, आगे है भारत विश्व के 2.5 हथियार निर्यातक देश में शामिल हो गया है। ठीक है, तो भारत विश्व के 25 हथियार निर्यातक देशों में शामिल हो गया है। स्मार्टफोन के निर्यात में वर्ष 2024 में 42.2% की वृद्धि हुई है। स्मार्टफोन के निर्यात में वर्ष 2024 में 42.2% की वृद्धि हुई है। ठीक, सेवा निर्यात में भारत की भागीदारी उन्नीस सौ, पहले ये देख लेते हैं, ठीक है, थोड़ा ऊपर कर देते हैं। यहाँ देखते हैं सेवा निर्यात में भारत की भागीदारी उन्नीस सौ, ठीक है, उन्नीस सौ तिरानवे से जीरो दशमलव पाँच प्रतिशत, ठीक है, और 2022 में 4.3% की भागीदारी रहा। ठीक, सेवा निर्यात में भारत की भागीदारी उन्नीस सौ तिरानवे में जीरो पॉइंट फाइव और 2022 में 4.3। ठीक, उसके बाद है C E C P A, Bharat Mauritius का एक प्रोजेक्ट है। ये C E C P A Bharat और मॉरिशस के बीच प्रोजेक्ट है, समझौता है। ठीक है, हस्ताक्षर किया गया इसको लेकर 2021 अफ्रीकी देश के साथ हस्ताक्षरित पहला व्यापारिक संधि हुआ। ठीक है, तो सी ई पी ए में भारत और यूएई संयुक्त अरब अमीरात, सी ई पी ए में सेपा, सी ई पी ए में भारत और यूएई, यूएई मतलब संयुक्त अरब अमीरात। ई सी टी ए एक समझौता है, इसमें भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच हुआ ई सी टी ए। ठीक, आगे देखते हैं, वर्ष 2024 में भारत में एक सौ छः दशमलव छः बिलियन डॉलर का विप्रेषण प्राप्त हुआ है। ठीक है, कितना विप्रेषण प्राप्त हुआ है? एक सौ छः दशमलव छः बिलियन डॉलर का। विदेशी मुद्रा का भंडार छः सौ तिरपन दशमलव सात बिलियन डॉलर। ठीक, और वाद ऋण अनुपात की बात करें तो अठारह दशमलव सात प्रतिशत। ठीक, तो निवल शून्य उत्सर्जन का लक्ष्य 2070 तक रखा गया है। ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में, ठीक है, 33 से 35% की कमी का लक्ष्य दो हज़ार तेईस, तेईस तक रखा गया है। ठीक है, यानी 2030 तक 33 से 35% की कमी का लक्ष्य रखा गया है। ठीक है, उसके बाद है प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद का दो हज़ार चार सौ, ठीक है, चौबीस सौ चौरासी पॉइंट आठ, डॉलर। कितना है? चौबीस सौ चौरासी पॉइंट आठ डॉलर, चौबीस सौ चौरासी पॉइंट आठ डॉलर। ठीक, आगे देखते हैं। आगे है आपका विद्युत उत्पादन में गैर जीवाश्म स्रोतों की भागीदारी मई 2024 तक 45.4% हो गई है। विद्युत उत्पादन में गैर जीवाश्म स्रोतों की भागीदारी मई 2024 तक 45.4% हो गई है। गिग श्रमिक वर्ष 2030 तक 2.35 करोड़ होने का अनुमान है। गिग श्रमिक वर्ष 2030 तक 2.35 करोड़ होने का अनुमान है। ठीक, क्लियर हुआ। वित्त वर्ष 2024 अर्थव्यवस्था को कुल आकार लगभग 55% है। सेवा क्षेत्र पीएमआई मार्च 2024 में नई ऊंचाइयों को छूते हुए इकसठ पॉइंट टू पर पहुंच गया है। ठीक है, यहाँ से प्रश्न खड़ा कि नहीं, लेकिन ये जो बताए हैं पेन से लिखा हुआ है वो इम्पोर्टेंट है। गिनी गिनी कोइसिस कोइसिंकेंट, ठीक है, गिनी कोइसिंकेंट में ग्रामीण की संख्या पॉइंट टू सिक्स सिक्स और शहरी का जीरो पॉइंट थ्री वन फोर। ठीक, पी एम ए वाई के तहत 10 वर्षों में दो दशमलव सिक्स थ्री का घर बनाए गए। ठीक है, प्रधानमंत्री जो होता है योजना के तहत 10 वर्षों में इतना दो पॉइंट सिक्स थ्री करोड़ घर बनाए गए हैं। उसके बाद कृषि में देख लेते हैं, वृद्धि दर चार दशमलव एक आठ प्रतिशत हुआ है। ठीक है, केसीसी ऋण कितना हो गया है? नौ दशमलव चार लाख करोड़ जनवरी से 2024 तक। सूक्ष्म सिंचाई के तहत 90 लाख हेक्टेयर क्षेत्र शामिल है। सूक्ष्म सिंचाई के तहत कृषि के लिए 90 लाख हेक्टेयर क्षेत्र शामिल है दोस्तों। उसके बाद देख लेते हैं, अर्थव्यवस्था में सेवा क्षेत्र का योगदान 55% है। भारत का सेवा निर्यात वैश्विक निर्यात का चार दशमलव चार प्रतिशत है। पर्यटन उद्योग में तैंतालीस दशमलव पाँच प्रतिशत की वृद्धि देखी गई है। पर्यटन उद्योग में तैंतालीस दशमलव पाँच प्रतिशत की वृद्धि देखी गई है। यही टेली डेंसिटी 2024 में पचासी दशमलव सात प्रतिशत की वृद्धि देखी गई है। ठीक है, ठीक, उसके बाद है इंटरनेट डेंसिटी अड़सठ पॉइंट टू प्रतिशत। ठीक है, ये सब वृद्धि दर है। उसके बाद देख लीजिए, वित्त वर्ष 2024 में प्रतिदिन 34 किलोमीटर की दर से राष्ट्रीय राजमार्ग का निर्माण किया गया है। उसके बाद है रेलवे द्वारा वंदे मेट्रो ट्रेन सेट नामक कोच के निर्माण की घोषणा की गई है। ठीक है, रेलवे द्वारा वंदे मेट्रो ट्रेन सेट नामक कोच के निर्माण की घोषणा की गई है। ठीक है, कार्बन क्रेडिट ट्रेडिंग स्कीम विद्युत मंत्रा की पहला है, पहल है, विद्युत मंत्रा की पहल है। उसके बाद है आर एन डी पर जीडीपी का जीरो दशमलव आठ प्रतिशत खर्च हुआ है। ठीक है, उसके बाद अक्षय ऊर्जा को देख लेते हैं। अक्षय ऊर्जा में, ठीक है, तो एक सौ नब्बे दशमलव फाइव सेवन जी डब्ल्यू और तैंतालीस दशमलव एक सात, यानी आयात में देखें तो चीन के साथ, चीन के साथ चीन एक नंबर पर है आयात के मामले में, रूस अपना भारत पाँचवें स्थान में भी नहीं है, ठीक है। तो आयात में सबसे ज़्यादा चीन है अक्षय ऊर्जा में, ठीक है, रूस है, उसके बाद संयुक्त अरब अमीरात है, अमेरिका है, सऊदी अरब है। निर्यात में अमेरिका है दो नंबर पर, संयुक्त अरब अमीरात है तीन नंबर पर, चीन है। तो आयात में चीन एक नंबर पे, निर्यात में अमेरिका एक नंबर पर, दोनों दम खतरनाक ही देश हैं, ठीक है। आगे देख लेते हैं, ये इम्पोर्टेंट है, यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं BPSC में। चावल के उत्पादन में तेलंगाना सबसे ज़्यादा एक नंबर पे है चावल के उत्पादन में, ठीक है। उत्तर प्रदेश भी, पश्चिम बंगाल, याद रखिएगा, चावल के उत्पादन में तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल। और गेहूं के उत्पादन में उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, पंजाब है, ठीक है, गेहूं और चावल के उत्पादन में। ये सब यहाँ पर दिया हुआ है, आप यूज कर कर देख लेंगे, ठीक है, इम्पोर्टेंट है इसलिए अटैच है ये भी। ये सब। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के अंतर्गत 10 जुलाई 2024 तक ग्यारह दशमलव फाइव सेवन करोड़ शौचालय और दो दशमलव नौ लाख सामुदायिक शौचालय परिसरों का निर्माण किया गया। जल जीवन मिशन के अंतर्गत ग्यारह दशमलव सात करोड़ घरों को नल जल कनेक्शन प्रदान किया गया। पीएम आवास ग्रामीण के अंतर्गत पिछले नौ वर्षों में, ठीक है, गरीबों के लिए दो दशमलव सिक्स थ्री करोड़ घर का निर्माण किया गया। पीएम उज्ज्वला के तहत दस दशमलव तीन करोड़ एलपीजी कनेक्शन प्रदान किए गए। सौभाग्य के अंतर्गत दो हज़ार पाँच पंद्रह से इक्कीस पॉइंट चार करोड़ ग्रामीण परिवारों का विद्युतीकरण किया गया, ठीक। उसके बाद क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक के अंतर्गत नौ दशमलव सेवन नाइन करोड़ लाभार्थी पंजीकृत हुए। जीरो पॉइंट एक नाइन करोड़ लाभार्थी ग्रामीण सरकारी बैंकों के तहत पंजीकृत किए गए, ठीक है। ये सब इम्पोर्टेंट फैक्ट है, आप याद कर लेंगे। बाकी फिर अगले वीडियो में हम ऐसे ही एक ज़बरदस्त टॉपिक लेकर आएंगे, ठीक है, केंद्र लेवल का और बिहार लेवल का, ये दोनों हम करवा देते हैं, फिर अगले वीडियो में हम बारी बारी से करेंगे। ओके, ठीक है, बाय बाय। और मन लगाकर पढ़ाई कीजिए सभी लोग, जी जान लगा दीजिए। इस बार बारह सौ तीस पोस्ट है BPSC में।